पूरी खबर जानने के लिए वीडियो में अंतक बने रहें और अगर आप चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों आपको बता दे कि पुर्व ओपनर गौतं गंभीन ने कहा कि भारत के नए टी-टॉन्टी कप्तान हार्दिक पांडिया ने कप्तानी सभालने के बाद से अभी तक अच्छा काम किया है और प्रतेक मैच के बाद उनका आंकलन ही किया जाना चाहिए पूने में खेले गए दूसरे टी-टॉन्टी मुकामले में भारत को से लंका के हाथो 16 रन से हार मजेलनी पड़ी थी और इस हार के बाद क्रिकेट पंडित और फैंस हादी पांडिया का अलग-अलग पहलुए से निसाना बना रहे हैं और इसी के बाद गंभीर ने इस्टार स्पोर्स चैनल पर कमेंटरी के दौरा नहीं बात कही हार्दिक की कप्तानी के सवाल पर गंभीर बोले कि वह बतोर कप्तान बहतरीन कर रहे हैं हर मैच के बाद किसी खिलाड़ी की समच्छन ही करनी चाहिए जबकि भारत मैच हार गया तो इसका मतलब यह नहीं कि उसने कुछ गलत किया हर दिक नौ बोल के लिए बालोरों को कंट्रोल नहीं कर सकते यह जिमनेदारी और जबादेवी गेंदबाजों की होती है उनका कहना है कि अभी तक उन्होंने भारत की जितनी भी कप्तानी की है उन्होंने वास्तों में अच्छा काम किया है